Word हमारा है आउटस्पोकन। आउटस्पोकन का मतलब होता है मुखर, जो फ्रैंक टाइप का होता है उसको हम लोग आउटस्पोकन कहते हैं। इसका सिनोनिम्स फ्रैंक हो जाएगा, अनरिवर्स्ड होता है, स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है, ब्लंट होता है। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड हमारा है पर्टिनेंट। पर्टिनेंट का मतलब होता है उचित। जो चीज़ सिग्निफिकेंट हो, अप्रोप्रिएट हो, उसको हम लोग पर्टिनेंट कहते हैं। इसका सिनोनिम्स रेलिवेंट होता है, प्रॉपर हो जाएगा, अपोजिट होता है और सुटेबल होता है, सिग्निफिकेंट होता है, एप्लीकेबल होता है, अप्रोप्रिएट होता है। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड देखिए क्या है, प्रेकेरियस। प्रेकेरियस का मतलब होता है अनिश्चित। जो चीज़ रिस्की टाइप में हो, डेंजरस टाइप में हो, उसको हम लोग प्रेकेरियस कहते हैं। इसका सिनोनिम्स हेजार्डस होता है, क्रिटिकल होता है, रिस्की कहते हैं, अनशेप कहते हैं, अनसर्टेन कहते हैं, पेरिलस होता है, डेंजरस होता है। ये सब इसके सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड हमारा है प्रेडिकमेंट। प्रेडिकमेंट का मतलब होता है स्थिति। इसका सिनोनिम जो है पजल होता है, फिक्स होता है, क्वांडरी होता है, डिफ़िकल्टी होता है, डिलेमा कहते हैं, काउंटरफिट कहते हैं। ये सब इसके सिनोनिम्स बनते हैं। देखिए क्या है प्रेस्टाइन। वर्ड हमारा है प्रेस्टाइन। प्रेस्टाइन का मतलब होता है प्राचीन, जो कैसा हो, एंटिक हो, उसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रेस्टाइन कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है अनटेंड, अनटेंटेड हो जाएगा और प्योर होता है, स्पॉटलेस होता है, ओरिजिनल होता है, क्लीन होता है, वर्जिन होता है। ये सब इसके सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड हमारा है प्रोक्लेम। प्रोक्रे, प्रो, प्रोक्लेम का मतलब होता है प्रचार करो, प्रचार करना किसी चीज़ को, उसको हम लोग प्रोक्लेम कहते हैं। इसका सिनोनिम्स पब्लिश होता है और कम्युनिकेट होता है, अनाउंस होता है, सर्कुलेट होता है, डिक्लेयर होता है, रिवील कहते हैं, इन्फॉर्म कहते हैं, प्रोफेस कहते हैं। ये सब इसके सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड है देखिए प्रोडिगल। प्रोडिगल जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोडिगल का मतलब होता है उबाऊ, जो कैसा हो, बिल्कुल जैसे कि आ, हम लोग कह सकते हैं लेविश टाइप का हो, खर्चीला हो, उसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रोडिगल कहते हैं। प्रोडिगल का सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, लेविश हो जाएगा, रेकलेस होता है, स्पेंड थ्रिफ्ट होता है और हम लोग कहते हैं एबंडेंट कहते हैं, एक्स्ट्रावैगेंट कहते हैं, वेस्ट्रेल कहते हैं। ये सब इसके मोस्ट इम्पॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं।
वर्ड है प्रोमिनेंट। प्रोमिनेंट का मतलब होता है प्रसिद्ध। इसका सिनोनिम जो है सेलिब्रेटेड होगा, वेल नोन होता है, लीडिंग होता है, रिनाउंड होता है, एमिनेंट होता है, आउटस्टैंडिंग होता है, नोटेबल होता है, फेमस कहते हैं, आई क्लैचिंग कहते हैं, इम्पॉर्टेंट, रिमार्केबल, ये सब इसके इम्पॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड हमारा है प्रोजेक्ट। प्रोजेक्ट का मतलब होता है नीरस, जो डल होता है उसको हम लोग प्रोजेक्ट कहते हैं। इसका सिनोनिम्स डल हो जाएगा, ऑर्डिनरी होता है और कॉमन प्लेस कहेंगे, इंसिपिड कहेंगे, बोरिंग कहते हैं, ट्रेडिस कहते हैं। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड देखिए क्या है, प्रूडेंट। प्रूडेंट का मतलब होता है विवेकी, जो कैसा होता है, केयरफुल होता है, सेंसिबल होता है, उसको हम लोग प्रूडेंट कहते हैं। इसका सिनोनिम्स वाइज हो जाएगा, रेशनल हो जाएगा, केयरफुल होगा, इंटेलिजेंट होगा, जुडिशियस कहते हैं, प्रोविडेंट होता है, सेंसिबल होता है, कॉटियस होता है। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड क्या है, क्वीर। क्वीर का मतलब होता है जो विचित्र टाइप का होता है, स्टूपिड होता है, हम लोग कह सकते हैं पागल टाइप का होता है, उसको हम लोग क्वीर कहते हैं। इसका सिनोनिम्स क्यूरियस हो जाएगा, एबनॉर्मल होता है, फनी हो जाएगा, क्वाइंट होता है, ऑकवर्ड होता है, स्ट्रेंज होता है, अनयूजुअल होता है, ऑड कहते हैं, इसेंट्रिक कहते हैं। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स होते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा है रेडिएंट। रेडिएंट का मतलब होता है दीप्तिमान, यानी कि जो कैसा होता है, आ, हम लोग कह सकते हैं बीमिंग होता है, उसको हम लोग जो है रेडिएंट कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है ब्रिलियंट हो जाएगा, शाइनिंग हो जाएगा, बीमिंग होगा, डिलाइटेड होता है, रिस्पेंडेंट होता है, और हम लोग जो है जेटिक कहते हैं, स्पार्किंग कहते हैं, रिफ्यूलिजेंट कहते हैं। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड क्या है देखिए, रिलक्टेंट। रिलक्टेंट का मतलब होता है अनिच्छुक, जो कैसा होता है मतलब कि हेजिटेंट होता है, उसको हम लोग जो है रिलक्टेंट कहते हैं। इसका सिनोनिम्स अनविलिंग हो जाएगा, रेजिस्टेंट होता है, स्लो होता है, एवर्स होता है, अपोज्ड होता है, हेजिटेंट होता है। ये सब इसके सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड हमारा क्या है, रिपेंटेंस। रिपेंटेंस का मतलब होता है पछतावा होना, रिग्रेट होना, उसको हम लोग क्या कहते हैं, रिपेंटेंस कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है रिग्रेट होता है, रिपेंट होता है, सैरो होता है हम लोग कहते हैं, ह्यूमिलिएट कहते हैं, ग्रीफ कहते हैं, एटोनमेंट होता है, एंग्विश, एंग्विश बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना है, और कन्फेशन होता है, रिमोर्स होता है। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं।
वर्ड देखिए क्या है, स्कैंटी। स्कैंटी का मतलब होता है अल्प, जो कैसा हो, थोड़ा हो, स्मॉल हो, उसको हम लोग स्कैंटी कहते हैं। इसका सिनोनिम्स डेफिशिएंट हो जाएगा, नैरो हो जाएगा, स्लेंडर होता है, लिमिटेड होगा, मीगर होता है, स्पार्स होता है, पुअर होता है, इनएडिक्वेट कहेंगे, फ्यू कहेंगे, स्मॉल कहेंगे। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड देखिए क्या है, सिनिस्टर। सिनिस्टर का मतलब होता है भयावह, जो कैसा होता है, जो ओमिनस टाइप का हो, डरावना टाइप का हो, अनलकी हो, उसको हम लोग सिनिस्टर कहते हैं। इसका सिनोनिम्स इविल होगा, अनलकी होता है और इडलीनेस होता है, ओमिनस होता है, करप्ट होता है, विक्ड होता है, मोलवैलेंट होता है। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड हमारा क्या है, सॉर्डिड। सॉर्डिड का मतलब होता है देखिए घिनौना, जो चीज़ कैसा हो, डर्टी हो, उसको हम लोग सॉर्डिड कहते हैं। सॉर्डिड बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार हर एग्जाम में आता है, तो ध्यान में रखना है। इसका सिनोनिम जो है मीन हो जाएगा, सेल्फिश होता है, करप्ट होता है, डिग्रेडेड होता है, इमोरल होता है, डर्टी होता है, ग्रीडी होता है, बेस होता है। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड देखिए क्या है, स्प्लेंडिड। स्प्लेंडिड तो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है। स्प्लेंडिड का मतलब क्या होता है, शानदार, जो कैसा हो, रिमार्केबल हो, उसको हम लोग स्प्लेंडिड कहते हैं। इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, रिस्प्लेंडेड होता है, रिस्प्लेंडेंट होता है और हम लोग मार्वेलस कहते हैं, रेडिएंट होता है, मैग्निफिशेंट होता है, ब्रिलियंट होता है, वंडरफुल होता है, शाइनिंग होता है, ग्रेट होता है, एक्सीलेंट होता है। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड हमारा है स्टेबल। स्टेबल का मतलब होता है स्थिर, जो कैसा हो, फर्म हो, स्टडी हो, कांस्टेंट हो, स्टेशनरी हो और अनचेंजिंग हो, फिक्स्ड हो, उसको हम लोग स्टेबल कहते हैं। देखिए क्या है, स्टेराइल। स्टेराइल का मतलब होता है बांझ, जो कैसा हो, फ्रूटलेस होता है, उसको हम लोग स्टेराइल कहते हैं। इसका सिनोनिम्स बरेन होता है, इम्पोर्टेंट होता है, अनफ्रूटफुल होता है, वेन होता है, फ्यूटाइल कहते हैं, अनप्रोडक्टिव होता है, एबॉर्टिव होता है, फ्रूटलेस होता है, वर्थलेस होता है। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड है स्टबॉर्न। स्टबॉर्न मतलब होता है हठी, जो जिद्दी हो, हेड स्ट्रॉन्ग हो, उसको हम लोग स्टबॉर्न कहते हैं। इसका सिनोनिम हेड स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, फर्म हो जाएगा, इनफ्लेक्सिबल होगा, डिटरमाइंड होगा और ऑब्स्टिनेट कहेंगे, ऑब्डुरेट कहेंगे। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स होते हैं।
अगला वर्ड देखिए क्या है, सब्सटेंशियल। सब्सटेंशियल का मतलब होता है ठोस, जो चीज़ रियल हो, स्टेबल हो, उसको हम लोग सब्सटेंशियल कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है एक्चुअल होता है, स्टेबल होता है, रियल होता है, प्रॉस्पेरस। देखिए प्रॉस्पेरस बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना है। प्रॉस्पेरस होता है, एग्जिस्टिंग होता है, जेनरस होता है, ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड हमारा है सरप्लस। सरप्लस मतलब होता है अतिरिक्त, मतलब एक्स्ट्रा में किसी चीज़ को जोड़ देना, उसको हम लोग सरप्लस कहते हैं। इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, एक्सेस हो जाएगा और एबंडेंस, एबंडेंस हो जाएगा, एक्स्ट्रा हो जाएगा, स्पेयर होता है, सरफिट होता है। हम लोग प्लेथोरा, प्लेथोरा इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना है। प्लेथोरा होता है, एक्सेसिव होता है, ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड हमारा क्या है, ट्रेजिक। ट्रेजिक का मतलब होता है दुखद, जो कैसा होता है, मोर्स, मोर्स होता है, मोर्सफुल होता है, मॉर्नफुल होता है, उसको हम लोग रिमोर्सफुल होता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, ट्रेजिक कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है फैटल हो जाएगा, डिजास्टरस होता है, पैथेटिक होता है, डेटफुल होता है, मॉर्नफुल होता है, शॉकिंग होता है। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड हमारा है ट्रांसिएंट। ट्रांसिएंट का मतलब होता है क्षणिक, जो कैसा होता है, इफिमरल हो, बहुत कम समय के लिए हो, उसको हम लोग ट्रांसिएंट कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है ब्रीफ हो जाएगा और हम लोग स्पास्मोडिक कहेंगे। स्पास्मोडिक ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट है। और हम लोग कह सकते हैं मोमेंट्री कहेंगे, चेंजेबल होता है, टेम्परेरी होता है, टेम्पोरल होता है, एफिमरल। एफिमरल तो बहुत इंपॉर्टेंट है, एफिमरल भी बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। अगला वर्ड देखिए क्या है, ट्रांसपेरेंट। ट्रांसपेरेंट का मतलब होता है पारदर्शक, जो कैसा हो, मतलब कि लूसिड हो, स्पष्ट हो बिल्कुल, उसको हम लोग ट्रांसपेरेंट कह सकते हैं। इसका सिनोनिम्स क्या होगा, फ्रैंक होगा, लूसिड हो जाएगा, ओपन हो जाएगा, क्लियर होगा, ऑब्वियस होगा, अपेरेंट होगा, विजिबल होगा। अपेरेंट इंपॉर्टेंट है, बता चुके हैं। अपेरेंट मतलब होता है बिल्कुल क्लियर, साफ होना। ये सब इसके सिनोनिम्स बनेंगे।